दोस्तो स्वागत है एक बार फिर हमारे चैनल All Manufacturing India में दोस्तो आज बताएंगे जैसा कि आप मेरे पीछे ग्रिल देख रहे हैं तो ग्रिल के बारे में थोड़ा सा बताएंगे उसको कहां पर यूज किया जाता है उसको दिखाएंगे और इसका प्राइज क्या होता है प्राइब किये जागा तो चलते हैं वीडियो की तरफ यह होतिया ग्रिल तो इसको बताएंगे हम के इसको कहां पर यूज किया जाता है और यह कितना साइज इसका होता है कितने अमें तक आपको मार्किट में मिल जाती है ऐसा तो नहीं है कि इसको हरकोई दुकंदार रखत इस जाती है और अब यहादतर क्या होता है कि मेस डोर जो यह जकी जाती है तो सिफ वहां से पहले मैं इस ग्रिल को आपको थोड़ा सा को नज़्दीक जाके दिखाती हों देख ander इक पταosा इसका ओस यह खुआ जो आप देख यह तीन इनची 617 का खाना इसका होता है तीन नहीं है मगर क्या होता है कि 4 mm आपको आसानी से मिल जाएगा और जो जैसे कि 10 mm, 8 mm के जो ग्रिल होगी वह आपको हर किसी के पास नहीं मिल पाती जैसा कि यह ग्रिल आप तेख रहे हैं यह पूरी 5 mm ग्रिल है और यह हमारे इहां पर भी 10 mm आपको मुस्किली मिल पाएगी वह हमेशा बनती ऐगिए तो ऐसा नहीं है कि वह सब जगा मिल जाएगी और यह ग्रिल क्या होता है कि मेश डोर में ही आप इस इस्तमाल कर लेते हैं या कि जहां पर को आपको लगेगा कोई चीज गिर सकती है भार की तरफ वहां पर एप्स को इससतमाल कर सकते हैं हवा भी आती अब क्योंकि रेट बड़ा हुआ है तो रेट के हिसाब से अब तो 30-35-35 रूपे से कम आपको मार्किट में नहीं मिलेगी तो इस तरीके से ही मतलब रेट काफी ज्यादा इसके हाई अभी मार्किट में हो चुके हैं जैसा कि अलमुनियम बढ़ा है रेट अभी काफी ज्यादा हाई है इसका तो इन चीजों को आप इस्तमाल कर सकते हैं अपने काम में चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो मिलते हैं नेक्स टूरियम तब तक के लिए जाहिए जय बारत